I P L दो हज़ार इक्कीस के ऑक्शन में सबसे ज़्यादा रिलैक्स टीम आपको Sunrisers Hyderabad नजर आएगी, क्योंकि SRH को अब अपना स्क्वाड कंप्लीट करने के लिए मैक्सिमम तीन खिलाड़ियों की ज़रूरत है। मतलब कि IPL दो हज़ार इक्कीस के लिए हैदराबाद का स्क्वाड लगभग लगभग कंफर्म हो चुका है। इसलिए आज के वीडियो में हम बात करेंगे IPL दो हज़ार इक्कीस के लिए Sunrisers Hyderabad के टॉप टेन खिलाड़ियों के बारे में। तो चलिए सीधे मुद्दे की बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं नंबर दस की। तो नंबर दस पर है जेसन होल्डर। IPL दो हज़ार इक्कीस में हैदराबाद के पास काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर खिलाड़ी है, लेकिन उनमें से सिर्फ एक ऑलराउंडर को ही हमने SRH के टॉप टेन प्लेयर्स की लिस्ट में शामिल किया है, जो कि है जेसन होल्डर। क्योंकि होल्डर ने पिछले साल SRH के लिए काफ़ी शानदार ऑलराउंडर परफॉर्मेंस किया था। IPL दो हज़ार बीस में होल्डर ने सिर्फ सात मुकाबलों में चौदह विकेट लिए थे, जिसमें होल्डर का बेस्ट बॉलिंग फिगर रहा था पच्चीस रन देकर तीन विकेट। और यह कारनामा होल्डर ने आर सी बी के खिलाफ एलिमिनेटर मैच में किया था। तो इस साल होल्डर SRH के लिए काफ़ी इम्पैक्टफुल खिलाड़ी साबित हो सकते हैं। IPL दो हज़ार इक्कीस में SRH के टॉप टेन प्लेयर्स की लिस्ट में नंबर नौ पर हमने रखा है जॉनी बेयरस्टो को। पिछले साल बेयरस्टो को सभी मैच में खेलने का मौका नहीं मिला था और हो सकता है इस साल भी बेयरस्टो को बेंच पर बैठना पड़े। फिर भी हमने बेयरस्टो को SRH की टॉप टेन प्लेयर्स की लिस्ट में शामिल किया है, क्योंकि मुझे लगता है बेयरस्टो को जब भी प्लेइंग इलेवन में मौका मिलेगा तो उस मौके पर बेयरस्टो जरूर चौका मारेगा। और आप लोगों को भी पता है वार्नर और बेयरस्टो की जोड़ी एक बार चल गई तो फिर कितनी खतरनाक साबित होती है। तो इस साल बेयरस्टो भी SRH के लिए बढ़िया खिलाड़ी साबित हो सकते हैं। नंबर आठ पर हमने रखा है एक और विकेट कीपर बैट्समैन को, जो कि है रिद्धिमान साहा। पिछले साल हैदराबाद ने आखिर के मैचों में शानदार वापसी करी थी और प्लेऑफ में अपनी जगह बनाई थी, जिसमें सबसे बड़ा योगदान रहा था रिद्धिमान साहा का। साहा को पिछले साल आखिर के मैचों में वार्नर के साथ ओपनिंग में भेजा गया था, जिसमें साहा ने फियरलेस बैटिंग का नजारा दिखाया था। पिछले साल साहा ने सिर्फ चार मुकाबलों में दो सौ चौदह रन ठोक दिए थे, जिसमें साहा ने दो फिफ्टी, चौबीस चौके और पांच छक्के लगाए थे। इसके अलावा पिछले साल साहा का एवरेज था इकहत्तर के ऊपर का, जो कि SRH के लिए सबसे बढ़िया बैटिंग एवरेज था और साहा का स्ट्राइक रेट भी करीबन एक सौ चालीस का था। तो IPL दो हज़ार इक्कीस में साहा भी SRH के लिए मैच विनर खिलाड़ी साबित हो सकते हैं। नंबर सात पर हमने रखा है थंगरासु नटराजन को। नटराजन ने साल दो हज़ार सत्रह में अपना आईपीएल डेब्यू किया था और डेब्यू के बाद नटराजन को ज्यादा मौके नहीं मिले थे, लेकिन IPL दो हज़ार बीस में हैदराबाद ने नटराजन को पहले मैच से ही प्लेइंग इलेवन में शामिल किया था और आज नटराजन आईपीएल के अलावा इंटरनेशनल क्रिकेट में भी अपना जलवा दिखा चुके हैं। तो हम हैदराबाद के टीम मैनेजमेंट को भी नटराजन के टैलेंट को पहचानने के लिए thank you कहना चाहेंगे। IPL दो हज़ार बीस में नटराजन ने बुमराह और ब्रावो को भी पीछे करते हुए सबसे ज्यादा यॉर्कर मारे थे और पिछले साल नटराजन SRH के सबसे सफल तेज गेंदबाज भी रहे थे। तो IPL दो हज़ार इक्कीस में नटराजन भी हैदराबाद की प्लेइंग इलेवन का हिस्सा जरूर होंगे।
I P L दो हज़ार इक्कीस में S R H के टॉप टेन प्लेयर्स की लिस्ट में नंबर छह पर हमने रखा है संदीप शर्मा को। संदीप शर्मा के पास I P L का काफी बढ़िया अनुभव है और संदीप शर्मा को I P L का सबसे ज्यादा अंडररेटेड खिलाड़ी भी माना जाता है, क्योंकि I P L में जितनी विकेट जसप्रीत बुमराह के नाम है उतनी ही विकेट संदीप शर्मा के नाम भी है। लेकिन I P L में इतना अच्छा परफॉर्मेंस होने के बावजूद भी संदीप शर्मा को ज्यादा महत्व नहीं दिया जाता है। संदीप शर्मा को इंटरनेशनल क्रिकेट में तो ज्यादा मौके नहीं मिले, लेकिन I P L में S R H संदीप शर्मा के ऊपर पूरा भरोसा दिखाती है और संदीप शर्मा भी S R H के भरोसे पर हर साल खरे उतरते हैं। I P L दो हज़ार इक्कीस में S R H के टॉप टेन प्लेयर्स की लिस्ट में पांचवें पायदान पर है केन विलियमसन। केन विलियमसन हर साल S R H के लिए मिडिल ऑर्डर में की प्लेयर साबित होते हैं और I P L दो हज़ार इक्कीस में S R H को केन विलियमसन को सभी मुकाबले खिलाने पड़ेंगे, क्योंकि इस बार भी S R H का मिडिल ऑर्डर कमजोर दिखाई दे रहा है। पिछले साल केन विलियमसन इंजरी की वजह से कुछ मुकाबले नहीं खेल पाए थे और विलियमसन की गैरहाजिरी में S R H कई सारे मुकाबले हार भी गई थी। तो इस बार S R H विलियमसन को पहले मैच से ही प्लेइंग इलेवन में जरूर रखना चाहेगी। बात करें नंबर चार की, तो नंबर चार पर हमने रखा है भुवनेश्वर कुमार को। तो I P L दो हज़ार इक्कीस में भुवनेश्वर कुमार S R H के लिए इंजरी के बाद वापसी करने वाले हैं। भुवनेश्वर कुमार पिछले साल इंजरी की वजह से सिर्फ चार मुकाबले ही खेल पाए थे, लेकिन इस साल भुवनेश्वर कुमार पूरी तरह से फिट है और I P L दो हज़ार इक्कीस में खेलने के लिए तैयार है, जो कि S R H के लिए काफी खुशी की बात है, क्योंकि भुवनेश्वर कुमार I P L के इतिहास में Sunrisers Hyderabad के लिए सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज है। भुवी अब तक S R H के लिए नब्बे मुकाबलों में सबसे ज्यादा एक सौ बारह विकेट ले चुके हैं और शायद इस साल भी भुवनेश्वर कुमार ही S R H के उप कप्तान रहने वाले हैं। बात करें नंबर तीन की, तो नंबर तीन पर हमने रखा है मनीष पांडे को। मनीष पांडे हर साल S R H के लिए काफी बढ़िया खिलाड़ी साबित होते हैं। मनीष पांडे S R H के लिए कितने ज्यादा महत्वपूर्ण है उसका अंदाजा आप उनकी सैलरी से लगा सकते हैं। I P L दो हज़ार इक्कीस के लिए S R H ने मनीष पांडे को ग्यारह करोड़ रुपए में रिटेन किया है। I P L दो हज़ार बीस मनीष पांडे का सबसे बढ़िया I P L season था। पिछले साल पांडे जी ने चार सौ पच्चीस रन बनाए थे, मतलब कि हर साल पांडे जी का परफॉर्मेंस बेहतर होता जा रहा है। मनीष पांडे S R H के बैट्समैन तो बढ़िया है ही, साथ ही में मनीष पांडे S R H के लिए सबसे बढ़िया फील्डर भी है। तो मनीष पांडे भी S R H के लिए काफी महत्वपूर्ण खिलाड़ी साबित होने वाले हैं। नंबर दो पर हमने रखा है राशिद खान को। राशिद खान हैदराबाद का सबसे बड़ा मैच विनर खिलाड़ी है। राशिद खान बढ़िया स्पिनर है, बढ़िया फील्डर है और राशिद खान आखिर में आकर हेलीकॉप्टर शॉट्स भी लगा सकते हैं। मतलब कि राशिद खान हैदराबाद को सभी डिपार्टमेंट में अपना योगदान देते हैं। राशिद खान के होने की वजह से हैदराबाद का विनिंग परसेंटेज बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। राशिद खान को आई सी सी ने T twenty I player of the decade भी अनाउंस किया है, मतलब कि टी ट्वेंटी I का सबसे बढ़िया खिलाड़ी Sunrisers Hyderabad के पास है। और हर बार की तरह इस बार भी S R H का स्पिन डिपार्टमेंट राशिद खान के हाथों में ही रहने वाला है।
तो दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं IPL दो हज़ार इक्कीस में SRH के सबसे बढ़िया खिलाड़ी के बारे में, और वो खिलाड़ी है डेविड वार्नर। वार्नर इस साल भी SRH का सबसे महंगा खिलाड़ी है। SRH ने वार्नर को साढ़े बारह करोड़ रुपए में रिटर्न किया है। आईपीएल में डेविड वार्नर जितना कंसिस्टेंट प्लेयर आपको शायद ही कोई देखने को मिले, क्योंकि वार्नर एकमात्र ऐसे बल्लेबाज है जिन्होंने आईपीएल के पिछले छह सालों में लगातार पाँच सौ से ज्यादा रन बनाए हैं और इन छह सालों के अंदर वार्नर आईपीएल में सबसे ज्यादा तीन ऑरेंज कैप भी जीत चुके हैं। डेविड वार्नर आईपीएल के इतिहास में SRH के लिए सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज है। वार्नर SRH के लिए अब तक सिर्फ सतासी मैचों में तीन हज़ार आठ सौ से ज्यादा रन बना चुके हैं और वार्नर के इस रिकॉर्ड के आसपास भी कोई नहीं है। और SRH के ऐसे कई सारे रिकॉर्ड डेविड वार्नर के पास ही है और IPL दो हज़ार इक्कीस में SRH की कप्तानी भी डेविड वार्नर ही संभालने वाले हैं। कुल मिलाकर IPL दो हज़ार इक्कीस में भी SRH का सबसे बढ़िया खिलाड़ी डेविड वार्नर ही है। तो दोस्तों ये है IPL दो हज़ार इक्कीस में SRH के टॉप टेन खिलाड़ी David Warner, Rashid Khan, Manish Pandey, Bhuvneshwar Kumar, Kane Williamson, Sandeep Sharma, T Natarajan, Wriddhiman Saha, Jonny Bairstow और जेसन होल्डर। तो दोस्तों आज की हमारी मुद्दे की बात यहाँ पर समाप्त हुई।